जी नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी? साथियों, आप असमंजस में फंसे हुए हैं कि मैं नौकरी करूं या कोई बिजनेस करूं, कोई छोटा बिजनेस चालू करूं या फिर किसी महानगरों में जाकर नौकरी करूं। बहुत कन्फ्यूजन में हैं, कुछ फैसला नहीं कर पा रहे हैं। इसी विषय पर कुछ जानकारी आप सभी लोगों के साथ में शेयर करना चाहूँगा कि कैसी स्थिति पर आपको नौकरी करना चाहिए और कैसी स्थिति पर आपको बिजनेस करना चाहिए। साथियों, सबसे जो पहली बात है, जैसे कि आप अपने घर के गार्जियन हैं, स्वयं मालिक हैं और आप ही कमाकर अपने घर की खर्चा चलाते हैं, ठीक है, और कोई आपके परिवार में कोई दूसरा सदस्य नहीं है जो कि आपका सपोर्ट कर सके, और आपके पास इतना ज़्यादा पैसा भी नहीं है, इतना बजट भी नहीं है, बहुत कम पैसा है, आप कमाते खाते हैं और ज़्यादा पैसा आपके पास बैलेंस नहीं है, और आपके बच्चे छोटे-छोटे हैं या परिवार के लोग हैं जो कि आपका सपोर्ट नहीं कर सकते हैं या फिर जानबूझकर सपोर्ट नहीं करते हैं या आपका कहना नहीं मानते हैं, ऐसी स्थिति है आपके पास, तो आपको कभी भी बिजनेस में पैसा 10, 20, 50 हज़ार, 1 लाख नहीं फंसाना चाहिए। आपको किसी महानगर में किसी दोस्त के साथ में संपर्क करके, किसी रिश्तेदार के साथ में संपर्क करके आकर कहीं पर नौकरी करना चाहिए। आप बिजनेस में मत फंसिए, ऐसी स्थिति है आपके घर पर तो, क्योंकि पैसा भी नहीं है, आप मालिक भी हैं, कोई सपोर्ट करने वाला भी नहीं है। ऐसी स्थिति में आप बिजनेस में पैसा मत फंसाइए, भले ही वह छोटा बिजनेस आप सोच के रखे हों, लेकिन उसमें भी आप पैसा मत फंसाइए। आप बाहर आकर महानगरों में कहीं पर नौकरी पकड़ लीजिए, नौकरी आप करिए, काम करिए, उससे पैसा कमाइए। कुछ जब आपके पास पैसा हो जाएगा, नौकरी अच्छी मिल गई तो आप लंबे समय तक करिए, अच्छी नहीं मिली तो कुछ दिन, 2-4 साल तो करना ही पड़ेगा। कुछ पैसा हो जाए उसके बाद आप बिजनेस चालू कर सकते हैं। लेकिन बिजनेस के लिए साथियों परिवार का सपोर्ट करना बहुत ज़रूरी होता है, तभी सफलता मिल पाती है। दूसरी जो पॉइंट की बात है साथियों, किस स्थिति में आपको बिजनेस करना चाहिए। जैसे कि आपके पास पैसा है, कुछ आपका बजट ठीक ठाक है, आपके पास बैलेंस है, और आपके घर में जो भी सदस्य हैं, बड़े भाई या पिताजी जो भी हैं, आपके घर की खर्चा चलाने के लिए कोई और दूसरा सदस्य है, आप टेंशन फ्री हैं, आपको घर की कोई चिंता नहीं है कि मुझे घर की खर्चा देखना है, दूसरा कोई सदस्य है जो घर की खर्चा आपके चला रहा है। ऐसी स्थिति है, आपके पास पैसा भी है और जो आपका परिवार है आपका कहना मानता है, सपोर्ट भी करते हैं, आपके परिवार के सभी लोग सपोर्ट करते हैं, जो आप बोलते हैं उसको सुनते हैं। इस प्रकार से ऐसी स्थिति में आप बिजनेस कर सकते हैं। ऐसी स्थिति में आप बिजनेस करेंगे तो आपको सफलता मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं और आप सफल भी हो जाएंगे, क्योंकि आपको हर महीने अपने घर की खर्चा नहीं चलाना है, बिजनेस का पैसा घुमाकर वापस बिजनेस में ही प्लस करते जाना है, तो आपका बिजनेस जो है बड़ा होता जाएगा। ठीक है, और जो घर के सदस्य हैं वह भी आपका सपोर्ट करते हैं, ऐसी स्थिति में आप बिजनेस कर सकते हैं और आपको सफलता मिल जाएगी। लेकिन साथियों, एक बात आपको ध्यान रखना है, बिजनेस हो या नौकरी, जितनी मेहनत नौकरी में लगती है कहीं उससे ज़्यादा मेहनत आपको बिजनेस में करना पड़ेगा। ऐसा मत सोचिए कि बिजनेस अपना खुद का होता है, स्वयं मालिक होते हैं तो अपना ही है, जब मर्जी जब दुकान खोलें या बिजनेस चालू करें और बंद कर दें। नहीं, ऐसा नहीं है। नौकरी में भी मेहनत है, लेकिन उससे कहीं ज़्यादा मेहनत आपको बिजनेस में करना पड़ेगा। ठीक है, ऐसा नहीं है आप आज दुकान चालू किए और एक महीने के अंदर आपका बिजनेस बड़ा हो गया और आप ज़्यादा पैसा कमा लिए। नहीं, नहीं साथियों, बिजनेस जो है इसमें बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है और बहुत लंबे समय तक मेहनत करना पड़ता है, तब जाके बिजनेस सक्सेसफुल होता है। ऐसा नहीं कि साल छः महीने में ही आपका बिजनेस बड़ा हो जाएगा और आप सफल हो जाएंगे, नहीं, इसमें भी नौकरी की तरह ही ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है और आपको मेहनत करना पड़ेगा तो ही आपको सफलता मिल पाएगी। दो साल चार साल भी लग सकते हैं बिजनेस को सक्सेसफुल होने में। इस प्रकार से आप अपने बिजनेस में ध्यान देंगे, मेहनत करेंगे और वही बिजनेस करिए जिसमें आपको अनुभव हो, नॉलेज हो और आपका मन लगता हो, वही बिजनेस करिए, उसमें आपको सफलता जल्दी मिलेगी। जिस बिजनेस में आपका मन नहीं लगता है और आपको अनुभव नहीं है, इस प्रकार का बिजनेस आप मत करिए, क्योंकि जब मन नहीं लगेगा तो उस बिजनेस में आपको सफलता कभी नहीं मिलेगी। साथियों, कभी भी बिजनेस जो है पार्टनर में नहीं करना चाहिए और कभी भी आप छोटा बिजनेस करें, आप बड़ा बिजनेस करें, पार्टनर में बिजनेस करना उचित नहीं रहता है, क्योंकि बाद में फिर बहुत बड़ी समस्या खड़ी हो जाती है। जैसे जिस प्रकार से एक घर है, एक घर में एक ही मालिक होना चाहिए और मालिक वह अच्छा समझदार होना चाहिए जिससे घर चला सके, उनके अंदर फिजूल खर्ची ना हो, उनकी आदत गलत ना हो, हर आदत उनकी लिमिटेड हो। इस प्रकार से जैसे घर के अच्छे मालिक होते हैं और तो घर अच्छा चलता है और घर आगे बढ़ता है। लेकिन एक घर में जिस दिन दो मालिक हो गए तो आप समझ लीजिए कि वह घर एक नहीं रह जाएगा, उस घर को भी दो हो जाना है। कुछ ही समय में वह घर भी दो हो जाएगा और अलग-अलग मालिक हो जाएंगे अपने घर के। लेकिन एक घर में दो मालिक रहते हैं, रहेंगे तो वह घर जो है फिर चलना मुश्किल हो जाता है। इसी प्रकार से जैसे साथियों कि एक घर में एक ही मालिक रहना चाहिए और अच्छे मालिक का कहना सभी को मानना चाहिए, घर वालों को, और सपोर्ट भी करना चाहिए। ठीक है साथियों, बस ये, इसे यही हमारी जानकारी है। ऐसी स्थिति में जैसा मैंने बताया आपको नौकरी ही करना चाहिए और जैसा मैंने फिर बताया सेकंड पॉइंट पे, वैसी स्थिति में आपको बिजनेस करेंगे तो आपको सफलता मिल जाएगी। साथियों, हमारी जानकारी, हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करिए। चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक की बटन साथियों जरूर दबाइए, इससे हमारा मनोबल बढ़ता है। और फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। नमस्कार साथियों, जय हिंद।